सचिन पायलट नहीं बनाएंगे नई पार्टी, प्रियंका गांधी से हुई बातचीत के बाद कांग्रेस नेता ने अपने कदम पीछे खींचे। कांग्रेस नेता सचिन पायलट की ओर से 11 जून को राजस्थान के दौसा रैली में नई पार्टी गठन के ऐलान की संभावना व्यक्त की जा रही थी, लेकिन अंत समय में पायलट ने ऐसा कोई ऐलान नहीं किया। उन्होंने स्पष्ट संकेत दिए हैं कि वह कांग्रेस में रहकर ही संघर्ष करेंगे। उनके इस कदम के पीछे कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी की उनसे हुई बातचीत को माना जा रहा है। यह कहा जा रहा है कि रैली से कुछ घंटे पहले प्रियंका गांधी और सचिन पायलट के बीच बातचीत हुई थी, जिसके बाद पायलट ने अपने कदम पीछे खींचने का निर्णय किया। सूत्रों के मुताबिक प्रियंका गांधी ने देश की वर्तमान राजनीतिक स्थिति का हवाला देते हुए पायलट को ये कहा कि कर्नाटक में संकेत दिए संकेत दिए हैं कि देश में कांग्रेस की सरकार जनता के द्वारा लाई जा रही है। देश में कांग्रेस की ओर जनता फिर आ रही है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश और राजस्थान कांग्रेस के पुनर्जीवन के लिए जरूरी चुनाव हैं। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान कांग्रेस के पुनर्जीवन के लिए जरूरी चुनाव हैं। ऐसे में राजस्थान में कांग्रेस को जमीन पर खड़ा करने वाले पायलट की कांग्रेस को ज़रूरत है। कांग्रेस जानती है कि पायलट का प्रभाव केवल राजस्थान में ही नहीं है, वह मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और हरियाणा और पंजाब में भी अपना असर रखते हैं। ऐसे में सचिन पायलट की कांग्रेस में अनदेखी हो नहीं हो सकती। राजस्थान का मसला पेचीदा है, लेकिन यह सुलझा लिया जाएगा। सचिन ने किया वर्तमान स्थिति का आकलन। अगले चुनाव में अगर कांग्रेस जीत दर्ज करती है तो पायलट की अनदेखी कोई नहीं कर पाएगा। वह स्वयं इस बात की गारंटी देती हैं। राहुल गांधी के आने के बाद सचिन पायलट की भूमिका तय करने का आश्वासन भी प्रियंका गांधी ने दिया। जानकारों के मुताबिक प्रियंका गांधी के आश्वासन के इतर सचिन पायलट ने भी वर्तमान स्थिति का आकलन किया। उन्होंने अपने समर्थकों के साथ बैठक की, जिसमें यह भी बात कही गई कि चुनाव को देखते हुए नई पार्टी बनाने का उचित समय नहीं है, इसके लिए काफ़ी समय चाहिए, जबकि अब चुनाव में कुछ ही महीने बचे हैं।